तो आज हम एक बार फिर से हाजिर हुए है एक अमेजिंग वीडियो के साथ तो वीडियो में लास तक बने रहे और वीडियो को इंज्वाय करें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें फिलहाल मैं मवजूद हूँ बांदरा के बैंड स्टैंड इलाके में जो समुद्र के किनारे पे बसा एक वी आईपी इलाका है और इस वीडियो में मैं बालिवुड के दो सबसे बड़े सूपरिस्टार के घर की टूर कराने वाला हूँ और वो सुपरिस्टार है शारुक खान और सलमान खार जिनका घर बैंड स्टैंड में मौजूद है तो चलो उनके घर का टूर करते हैं तो सबसे पहले मैं पहुच रहा हूँ गलैक्सी अपार्टमेंट का गिर्द दिख रहा होगा जो की बाजो में ही बोर्ड लगा हुआ है गलैक्सी अपार्टमेंट में ये गलैक्सी अपार्टमेंट वही बिल्डिंग है जिसमें सलमान खान रहते हैं हाट यह वही बिल्डिंग है जो फर्स फ्लोर है जो यहां पर बालकनी में परदा लगा हुआ है ना वो सलमान खान का घर है जो कि यह फ्लैट में रहते हैं और यह वही बालकनी है जहां से सलमान खान अपने फैन्स को हाई हैलो करते हैं जहां जब भी दिवाली होता है इद होती है या उनका बड़े होता है तो यहाँ पर हजारों में उनके फैन आ जाते हैं तो यहाँ से बालकनी जो दिख रही वहाँ से सलमान खान हाई हैलो अपने फैन्स को करते हैं वालिवूट के सबसे ज़्यादा कमाई करने वालों में सल्मान खान का नाम आता है। इसके बाजूर सल्मान अपने इसी पुराने घर में रहते हैं जबकि बाकी बड़े सुपरिस्टार बंगलो में रहते हैं। क्योंकि सल्मान को इस घर से बहुत जुड़ा है, इनका बच्पन यहीं गुजरा है और इनके साथ इनके माबाप और छोटे भाई भी साथ में रहते हैं। और इनका पूरा परिवार इसी घर के सारे फेस्टिवल बड़े धूम धाम से मनाएं। हलाकि अगर बहुत बड़ा नहीं है लेकिन अंदर आप जाके देखेंगो तो यहां लगजरी हाउस मिलेगा जिसकी कीमत कई करोडों में हैं। और इसके उपर वाले फ्लेट में इनके माता पिता भी रहते हैं तो यहाँ पर इनकी सारी फैमली एक साथ रहती है। तो फिलहाल अब आटो लेते हैं आटो लेकर चलते हैं सारुक खान की तरफ जो की बैंड स्टैन में सबसे इंड में सारुक खान का घर है और सबसे पहला घर जो बैंड स्टैन का आ जाता है वो सलमान खान का है। अगर आप यहां आना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको बांदरा इस्टेशन आना पड़ेगा, बांदरा इस्टेशन से बाहरी आपको बस 211 नमबर की मिल जाएगी जो पाँच रुपए में आपको यहां पहुचा देगी, अगर आप आटो ले रहे हैं तो आपको पचास र तो सूरत बिल्डिंगग डेको यह ये कोनीक बिलीँग का मुंबहर के ब Gus एरий में आये और संकर के किनारे मजा गूले तो यह सफर तो फीकर रह जाएगा तो यह संकर काम वियू और पीछे पूरा बरिआ इस टैंड इलाका है जो किसी व्यू व्यू है और सामने आप सारुक खान का घर मननत दे सकते हैं तो फिलाल हम सारुक खान के घर के सामने बने छोटे से गार्डेन में मौझूद है जहां पर छोटे छोटे पेड़ वगारा लगे हैं जिससे थोड़ा हरियाली वाली फीलिंग आती है और साथ ये फुटपाथ वा यही पर सारुक खान आते हैं अपने फैन से मिलने के लिए जहां वो अपने बाहें फैला कर फैनस को भी खुष कर देते है तो यहां साइड से एक गली गई है गली के ओपर तक जाते हैं और पूरा घर इनका दिखाते हैं बाहर से अंदर जाने का तो कोई अलावी नहीं है जा सकते हैं बाहर से ही दिखाएंगे तो सोचो कितने बड़े एरिये में बना है घर लगबस 27,000 वर्ग फुट में ये पूरा इनका महल बना हुआ है आगे आपको छोटा सा बंगलो वाइट कलर में दिख रहा हुआ पीछे सारुक खान ने खुद ये बिल्डिंग भी बनवा घर है सोचो देखो वो रोड से और यहां तक कितने बड़े एरिये में ये घर बना हुआ है और ये मुंबई का सबसे पॉस इलाके में मौजूस है और सारुक खान का यह आलिसान घर जिसका नाम मनत है किंग खान ने इस घर घर को 2001 में 14 करोल रुपय में खरीदा था आज इ विश्टार होटल में ही आपको देखने को मिल जाए कि ऐसा आलिशान घर सारुक खान ने अपने लिए बनवाया है और यहां पर सिकोर्टी भी बहुत ही रहती है और जब भी आप यहां मनत पर आओगे तो आपको भीड पब्लिक की देखने को मिलेगी बाकी एक्टर के घर के बाहर ऐसी भीड आपको देखने को कभी कभी मिलेगी यहां पर अक्सर भीड आती है और यह दखो बैंड स्टैन का पूरा व्यू है तो सारुक खान का मनत घर आप देख चुके है तो यहां पर बैंड स्टैन में एक फोर्ट है जिसको बांदरा फोर्ट बैंड स्टैन फ यह है बांदरा फोर्ड जो की बैंड स्टैंड में मौझूद है और यहां से आपको सीलिंग का व्यू बहुत ही खुबसूरत मिलेगा तो चल कर आगे भी देखते हैं और उपर फोर्ड के उपर जाते हैं और वहां का भी व्यू दिखाते हैं कि वहां से आप लोगों को तो हम उपर आ चुके हैं और यहां से आप बांदरा वर्ली सीलिंग का व्यू देखें और समुंद्र का व्यू देखें कितना प्यारा नजारा आ रहा है और यहां पर कपल्स है और फैमली वगयरा आती है घूमने के लिए इंजुआय करने के लिए पिकनिक मनाने के लिए तो यहाँ पर ऊपर देखो गार्डेन वगएरा भी बन रहे हैं अभी पूरी तरह काम चल रहा है यहाँ पर इसलिए आप लोगों को पब्लिक नहीं दिख रही होगी तो यहाँ पर पेड़ वगएरा खजूर के पेड़ हैं ताल के पेड़ हैं और फुलवारी वगएरा भी लगाई की है जिससे यहाँ से और खुबसूरत नजारा लगे और पब्लिक यहाँ पर आए और यह पूरा फ्री है यहाँ पर कोई टिकट वगएरा नहीं लगता है देखो यह कितना सांदार व्यू आ रहा है ना बांदरा वली सीलिंग के पीछे मुंबई गरण चूमबी इमारते और बांदरा वली सीलिंग का कितना प्यारा नजारा आ रहा है तो यह बहुत अच्छी जगाए घूमने के लिए आप जब भी आई यहाँ आके घूम सकते हैं अब नीचे की तरफ चलते हैं और दिखाते हैं कि आप लोगों को नीचे क्या-क्या देखने को मिल सकता है यह देखो बांदरा वली सीलिंग का कितना प्यारा नजारा और जहां तक नदर जा रही आपको समुंदर ही समुंदर देखने को मिलेगी और यहाँ पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंग है जो की ताज महल होटल है और यह पूरा एरिया वहोद ही फोटो जैनिक है यहाँ और आपको एक से एक फोटो आप निकाल सकते हैं और यहाँ पर आप रील वगएरा भी देखते होंगे तो आपको यहाँ बहुत सारे टिक टॉकर रील बनाते हुए मिल जाएंगे इस फोट को आपने बहुत सारी मूवी में देखा होगा जैसे सलमान खान की मूवी वांटे भी देख लिया होगा तो यह वीडियो आप जादा जिस जादा सेयर करें लाइक करें कमेंड करें और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे थाइंक